दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं आपकी एनसीईआरटी बुक में से, जिसमें हमें कारक लागत पर निवल मूल्य वृद्धि ज्ञात करना है। क्योंकि आप जानते हैं कि मैंने अपने चैनल पर ट्वेल्थ क्लास के लिए एक नई सीरीज स्टार्ट की है जिसमें मैं आपको सभी महत्वपूर्ण Numerical क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें यदि आप इसके सॉल्यूशन को समझना चाहते हैं इसके फंडामेंटल बेस के साथ। और दोस्तों, अगर आप ट्वेल्थ क्लास में Numerical क्वेश्चन को सही से समझना चाहते हैं तो आप इस प्ले इस सीरीज को जरूर ज्वाइन करें। और आई बटन पे मैंने उससे पहले के जितने भी पार्ट बनाए हैं मैंने वहां पे डाल रखे हैं, आप पहले उनको देखने के बाद इस क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें क्वेश्चन में करना क्या है। इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि कारक लागत पर निवल मूल्य वृद्धि को ज्ञात कीजिए। तो आप बेसिक जानते हैं कि कारक लागत पर निवल मूल्य वृद्धि को ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, बिक्री को लेना होता है। यानी बिक्री को हमने ले लिया है, यानी सेकंड पॉइंट हमने ले लिया। ठीक है दोस्तों, फिर इसमें हमें क्या करना होता है, स्टॉक में परिवर्तन को जोड़ना होता है। तो स्टॉक में परिवर्तन निकालने का क्या तरीका होता है भाई, अगर हम अंतिम स्टॉक में से प्रारंभिक स्टॉक को घटा देते हैं तो हमें स्टॉक में परिवर्तन प्राप्त हो जाता है। यानी अगर हम फिफ्थ पॉइंट में से अगर सिक्स्थ पॉइंट घटा देते हैं मेरे दोस्तों तो हमें स्टॉक में परिवर्तन प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, फिर इसके बाद हमें क्या करना होता है दोस्तों, मध्यवर्ती वस्तुओं के उपभोग को घटाना होता है। यानी मध्यवर्ती वस्तुओं का उपभोग है सातवां पॉइंट। ठीक है, हमने ये चीज घटा दी। ये तीन स्टेप तो दोस्तों भले आपको बाजार कीमत पर निकालना हो, कारक लागत पर निकालना हो, सकल निकालना हो या निवल निकालना हो, ये तीन स्टेप तो बेसिक स्टेप्स हैं, आपको ये करने ही पड़ेंगे। फिर उसके बाद अगर आपको मान लीजिए बाजार की निवल चाहिए, जैसा कि यहाँ पे निवल है, नेट चाहिए हमें, तो हमें क्या करना होता है, मूल्य ह्रास को घटाना होता है, जैसा कि यहाँ पे थर्ड पॉइंट आपको दे रखा है। ठीक है, फिर उसके बाद हमें क्या करना होता है, अब भैया इतना अगर हम कर दें तो हमें ये बाजार कीमत पर निवल मूल्य वृद्धि ज्ञात हो गई है, बट हमें बाजार कीमत पर नहीं चाहिए, हमें तो कारक लागत पर चाहिए। तो कारक लागत में करने के लिए मुझे इसमें से निवल अप्रत्यक्ष कर को घटाना पड़ेगा। किसको? निवल अप्रत्यक्ष कर को घटाना पड़ेगा। और निवल अप्रत्यक्ष कर का फॉर्मूला होता है मेरे दोस्तों, यानी अप्रत्यक्ष कर में से अप्रत्यक्ष कर में से यदि हम आर्थिक सहायता को घटाए, यदि हम आर्थिक सहायता को घटाए तो हमें क्या प्राप्त हो जाता है, निवल अप्रत्यक्ष कर प्राप्त हो जाता है। इस क्वेश्चन में कहीं पे भी अप्रत्यक्ष कर नहीं दे रखा है, बट आप देख सकते हैं कि पहला पॉइंट हमें क्या दे रखा है, आर्थिक सहायता दे रखा है। तो देखिए माइनस है हमारा क्या, इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस फिर क्या है, सब्सिडी। तो देखिए अगर हमें सब्सिडी सब्सिडी दे रखा है यानी आर्थिक अनुदान दे रखा है, तो ये माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो हमें अगर हम इसको निवल अप्रत्यक्ष कर माइनस ना करें और दोनों को अलग अलग करें तो हमें अप्रत्यक्ष कर को तो क्या करना होता है दोस्तों, माइनस करना होता है, ठीक है, क्योंकि फॉर्मूले के बाहर माइनस लिखा है और ये अंदर क्या है, प्लस, तो प्लस है तो प्लस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस। जबकि आर्थिक सहायता के आगे क्या लगाए, चिन्ह माइनस लगाए, तो माइनस इंटू माइनस क्या होता है दोस्तों, प्लस होता है। इसलिए हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें आर्थिक सहायता को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। मेरी बात समझ आई आपको? बहुत ही ज्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों। नंबर एक में हमने क्या किया, बिक्री को शामिल किया। मैं थोड़ा सा रफ कर देता हूं। <clears throat> नंबर एक में हमने क्या किया, बिक्री को शामिल किया, ठीक है। हमें क्या ज्ञात करना है, Net value added at factor cost. सबसे नंबर एक में हमने क्या किया भाई, हमने बिक्री को लिया, जो कुछ सेकंड पॉइंट दे रखा है। फिर हमने स्टॉक में परिवर्तन को जोड़ा, जो कि पांचवें से हमने घटाया छठा पॉइंट, तो हमें ये क्या हो गया, स्टॉक में परिवर्तन प्राप्त हो गया। अगर आप चाहें तो इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं कि आप अंतिम स्टॉक को तो जोड़ लें और प्रारंभिक स्टॉक को घटा दें, आपकी मर्जी है, आप जैसा मर्जी कर लीजिए, एक ही बात होती है, ठीक है। फिर इसके बाद हमने मूल्य ह्रास को घटाया, मूल्य ह्रास हमारा सॉरी मध्यवर्ती वस्तुओं को हटाया, जो कि हमारा सेवंथ पॉइंट दे रखा है, ठीक है। फिर इसके बाद हमने मूल्य ह्रास घटाया, जो कि तीसरा पॉइंट दे रखा है, ठीक है। और लास्ट में हमें निवल अप्रत्यक्ष कर घटाना होता है, परंतु हमें यहाँ पे निवल अप्रत्यक्ष कर नहीं दे रखा है, केवल आर्थिक सहायता दे रखा है। तो निवल सॉरी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कर तो घटता है, जबकि आर्थिक सहायता अगर अकेले दे रखा है तो वो हम उसे जोड़ सकते हैं, जो कि फर्स्ट पॉइंट है। तो देखिए इतना सिंपल सा क्वेश्चन है। अब मैं आपको इसका सोल्यूशन दिखा देता हूं ताकि ये बात आपको और अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे बिल्कुल वैसे ही कर रखा है जैसा मैंने आपको करके दिखाया कि जब हमें कारक लागत पर निवल अप्रत्यक्ष कर को ज्ञात करना होता है तो सबसे पहले हम क्या लेते हैं, बिक्री। बिक्री में हम स्टॉक में परिवर्तन को जोड़ते हैं, फिर मध्यवर्ती वस्तुओं पर किए जाने वाले व्यय को हम घटाते हैं, then हम मूल्यह्रास को घटाते हैं और then हम निवल अप्रत्यक्ष कर को भी घटाते हैं। निवल को हम शुद्ध भी कह सकते हैं।
जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि निवल अप्रत्यक्ष कर तो नहीं दे रखा था, हमें आर्थिक सहायता दे रखी थी तो हमने उसको जोड़ दिया। देख रहे हैं आप यहाँ पे चालीस से बिक्री की वैल्यू दे रखी थी आठ सौ, स्टॉक में परिवर्तन की वैल्यू दे रखी थी माइनस के तीस, मध्यवर्ती वस्तुओं का उपभोग दे रखा था पाँच सौ और मूल्य ह्रास दे रखा था माइनस के तीस, ठीक है, यानी तीस दे रखा था और हमें माइनस करना होता है इसलिए वो माइनस आ गया। पर शुद्ध अप्रत्यक्ष कर नहीं दे रखा था, केवल आर्थिक सहायता दे रखा था, तो इसलिए हमने उसकी चालीस जो है वो घटा दिया। प्लस माइनस करने पे दोस्तों आपका जो आंसर आ गया है वो आ गया दो सौ अस्सी लाख रुपए। तो देखा दोस्तों कितना सिंपल है Numerical को सीखना अगर आप इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को जानते हैं, क्योंकि मैंने ये बहुत बार देखा है कि जो विद्यार्थी होते हैं इन क्वेश्चनों को, इनके फॉर्मूलों को रटने का प्रयास करते हैं। दोस्तों इकोनॉमिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है कि आप इसे रट नहीं सकते, ये बात अपने आप दिमाग में बिठा लीजिए। जब तक रटने का प्रयास करेंगे ना तब तक ही आपको इकोनॉमिक्स में दिक्कत होगी, पर जब आप इन इकोनॉमिक्स को समझने का प्रयत्न करेंगे, ट्राई करेंगे उसको अंडरस्टैंड करने का, तो आप देखना कि इकोनॉमिक्स से ज़्यादा इजी सब्जेक्ट भी नहीं है और शायद इकोनॉमिक्स से ज़्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट भी नहीं है। क्योंकि दोस्तों दुनिया में नंबर वन सब्जेक्ट की दर्जा प्राप्त है इकोनॉमिक्स में, और आप जानते हैं कि Vicky ki pathshala आपको इकोनॉमिक्स कितने अच्छे तरीके से और सरल शब्दों में पढ़ाती है। अगर आप मेरी इस बात से सहमत है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके, शेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमें मोटिवेट करना बिल्कुल भी ना भूले। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।